हेलो एवरीवन, देश में लाने योग्य को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की वीडियो में जानेंगे। देश में लाने योग्य को इंग्लिश में importable या ब्रिंग इनटू द कंट्री कहते हैं। एक एग्जांपल से समझते हैं इसे। These goods are not importable. उदाहरण, ये सामान देश में लाने योग्य नहीं है। इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching my video.